हेलो एवरीवन, आज है 19 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Central Bank of India के बारे में। आज इसके क्वार्टरली रिजल्ट सामने आए हैं और जैसे ही नतीजे आए थे इसने एक बड़ा शार्प इंक्रीज दिखाया था और आज देखा जाए तो तकरीबन पौने तीन परसेंट की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है। हालांकि बाजार भी आज काफ़ी अच्छे मूड में था, काफ़ी अच्छी रफ्तार थी। हालांकि रेलवे शेयर में बहुत बड़ी तेज़ी थी। जो पीएसयूज अगर आप देख लोगे तो लगातार दौड़ रहे हैं। पंजाब नेशनल बैंक ने भी आज सौ रुपए के ऊपर का आंकड़ा दिखा दिया था। काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है सरकारी बैंकों में भी और सरकारी कंपनियों में भी। यहाँ पर बात करेंगे फिफ्टी फोर रुपीज़ के Central Bank of India share के बारे में कि जो रिजल्ट्स आए वो कैसे हैं, कंपनी का long term short term outlook यहाँ पर क्या नजर आ रहा है चार्ट के हिसाब से। अगेन कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, हम यहाँ पर सिर्फ क्वार्टरली रिजल्ट्स और यहाँ पर इसके चार्ट के बारे में बात करेंगे। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो तेज़ी तो आई आज, एक महीने में देखो तो और बड़ी तेज़ी है, तकरीबन चौदह परसेंट, मतलब कि नतीजे अच्छे एक्सपेक्ट करे जा रहे थे। रीज़न ये थे कि इससे पहले ही तेज़ी थी और बाजार भी अच्छे मूड में था। यहाँ पर पिछले एक साल का ग्राफ देखो तब तो सत्तर परसेंट की तेज़ी है। इससे पहले अगर हम नजर करें तो फिफ्टी टू रुपीज़ पे लेवल पे जाने के बाद इसने गिरावट दिखाई थी, लेकिन अब उस लेवल को भी इसने ब्रीच कर दिया है, जो कि ब्रेकआउट वाला सिनारियो डेफिनेटली आप कह सकते हो। पाँच साल का भी अगर हम ग्राफ देखें तो पाँच साल के सबसे हाईएस्ट प्राइस पर है ये। अगर हम मैक्सिमम ग्राफ पे देखेंगे तो एक टाइम ज़रूर था ऐसा था जब ये दो सौ रुपये से भी ऊपर था साल दो हज़ार दस में। गिरावट बनी, तेज़ी आई, गिरावट बनी, तेज़ी आई, गिरावट बनी, बहुत बड़ी गिरावट थी। अब लंबे समय की गिरावट के बाद अब ये बाहर आया हुआ है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और अगर यहाँ से ये ऊपर की तरफ जाएगा तो चांसेस तो है कि यहाँ से ये और ज़्यादा बढ़ने के चांसेस नज़र आ, आ रहे। अगर हम ग्राफ को देखेंगे तो चांसेस है यहाँ पर। बस यही है कि भैया कोई पैनिक ना आ जाए किसी और बैंक में, किसी में कोई घोटाले ना निकल जाए कोई दूसरे बैंक में, और कोई आरबीआई की तरफ से अनसिक्योर्ड लोन को लेकर फिर से कोई दिक्कत ना आ जाए। अगर ऐसा नहीं होगा तो चीज़ें बेहतर होगी यहाँ पर। अब रिजल्ट्स के बारे में बात करें जो कि इंपॉर्टेंट है और काफ़ी शानदार नंबर इन्होंने रिपोर्ट करे हैं इस बार। ये जो आप नंबर्स देख रहे हो ये लाखों में है, करोड़ों में नहीं है। तो यहाँ पर इनकी इनकम अगर हम देखें इस बार तो काफ़ी अच्छी इनकम हुई है, नौ हज़ार एक सौ चालीस करोड़ के आसपास की इनकम हुई है, जो इससे पहले के क्वार्टर में आठ हज़ार चार सौ बारह करोड़ के आसपास थी। तो देखा जाए तो काफ़ी बड़ा जंप इनके इनकम में है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, और पिछले साल के मुकाबले और बहुत बड़ा जंप है। पिछले साल इसी क्वार्टर में सात हज़ार छः सौ पैंतीस करोड़ के आसपास की इनकम थी, तो उसके मुकाबले ये नौ हज़ार तीन सौ चालीस करोड़ काफ़ी अच्छी इनकम है। और प्रॉफिट वाइज अगर हम बात करें तो चीज़ें और भी बेहतर है।
प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो तकरीबन तकरीबन 718 करोड़ का मुनाफा इन्होंने कमाया है इस बार, जो इससे पहले के क्वार्टर में 605 करोड़ का था और पिछले साल इसी क्वार्टर में 460 करोड़ के आसपास का था। तो प्रॉफिट में बहुत बड़ा जंप इसने दिखाया है, चाहे वो पिछले साल से कंपेयर करो या फिर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करो। अगर इनके एनपीए को लेकर बात करी जाए तो यहाँ पर भी सुधार डेफिनेटली है। 4.50% का इसका ग्रोस एनपीए है, जो इससे पहले के क्वार्टर में 4.62% का था और पिछले साल इसी क्वार्टर में 8.85। तो भैया पिछले साल के मुकाबले काफ़ी बढ़िया इंप्रूवमेंट है, पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी इंप्रूवमेंट है और नेट एनपीए में और बढ़िया इंप्रूवमेंट है। 1.27% का इनका नेट एनपीए है, जो इससे पहले के क्वार्टर में 1.64% का था। तो देखा जाए तो काफ़ी बेहतर सुधार है, पिछले साल 2.09% का था। तो इनके नेट एनपीए, ग्रोस एनपीए में काफ़ी अच्छे अच्छे सुधार देखने को मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। असेट क्वालिटी में इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, ये बहुत अच्छी बात है ये। और नंबर्स डेफिनेटली अच्छे हैं, बुरे नहीं है। और आज वॉल्यूम का तो गेम था ही, 9 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए। और देखो सरकारी कंपनियों में आजकल कुछ अलग ही रौनक देखने को मिल रही है। सरकारी कंपनी आज से पहले भैया दौड़ती नहीं थी, दौड़ती थी तो जल्दी हाँफ के रुक जाती थी, थक जाती थी, गिर जाती थी। आज वो सिनारियो नहीं है। आज सरकारी कंपनियां भाई साहब जिस रफ्तार से दौड़ रही है, वाकई में काफ़ी बड़ी बात है वो। और जहां तक बात करें Central Bank of India में, तो according to money control user 75% लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, 25% लोग सॉरी 75% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 25% लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ यहाँ से। कंपनी के अगर आप डिविडेंड की तरफ नज़र करें तो वो यहाँ पर पे अभी भी नहीं कर रहा, लेकिन डेफिनेटली मुझे लगता है कि इस साल से पे करना शुरू करेगा, जून में, जून महीने में इस साल से पे करना शुरू करेगा, क्योंकि अब तक अगर आप देखोगे तो नंबर्स वाइज अगर हम इनके प्रॉफिट को देखेंगे तो पहले लॉस थे यहाँ पर। आप देखिए यहाँ पर 2019, 20, 21 लॉस थे, लेकिन 22, 23 में अच्छे प्रॉफिट हुए हैं और अभी क्वार्टरली 700 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कर रहा है ये। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर डिविडेंड इस साल से पे शुरू हो सकते हैं। बहुत सारी कंपनियों ने 2015 में पे किया था लेकिन बाद में नहीं पे करा, बाद में 22, 23 से पे करना स्टार्ट करा, इसने अभी तक पे करना स्टार्ट नहीं करा, मुझे तो कि शायद पे करना शुरू कर देंगे ये इसी साल से। वैल्यूएशन के बारे में बात करी जाए तो 22 का पी रेशियो है, थोड़ा सा महंगा है ज़रूर, सेक्टर पी 19 का है, लेकिन जिस तरीके से इनके प्रॉफिट्स बढ़े हैं, रेवेन्यू बढ़े हैं, मुझे लगता है कि ये एडजस्ट हो जाएगा। और जहाँ तक बात करें तो कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर बाय कॉल नहीं दे रहा है। अगर बात करें शेयर होल्डिंग के बारे में तो प्रमोटर के पास 93.08% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है। और देखो यहाँ पर गवर्नमेंट पता है अभी क्या कर रही है, उन सारी सरकारी कंपनियों में जहां गवर्नमेंट की होल्डिंग ज़्यादा है, गवर्नमेंट अपना ओएफएस लेकर आ रही है, स्टेक बेच रही है। तो यहाँ पर हाईली चांसेस होंगे कि बहुत जल्दी गवर्नमेंट यहाँ पर भी अपना ओएफएस लेकर आ सकती है, अपने स्टे अपने थोड़ा सा स्टेक जो है उसको रिलीज़ कर सकती है। और डेफिनेटली गवर्नमेंट तभी ये करेगी जब उनको अच्छा भाव मिल रहा होगा, अच्छा प्राइस मिल रहा होगा।
और ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि गवर्नमेंट को अच्छा प्राइस मिलेगा तभी बेचेंगे और ये चीज़ होनी है यहाँ पर, और डेफिनेटली शेयर में तेज़ी एक्सपेक्टेड रहेगी। ये चीज़ मैं आईआरएफसी को लेकर भी बोल चुका हूँ, ये चीज़ मैं आरवीएनएल को लेकर लंबे समय से कहता आया था, जो इवन इरकॉन को लेकर भी, भी मैंने ये चीज़ कही थी कि गवर्नमेंट इन शेयरों में कई सारी न्यूज़ भी आएगी, गवर्नमेंट को कई सारे बड़े प्रोजेक्ट भी देगी जिसके चलते शेयर में प्रॉफिट आएगी, तेज़ी आएगी शेयर में, और उसके बाद गवर्नमेंट अपना स्टेक बेचने के लिए ले, लेकर आएगी। आज हम देख रहे हैं कि आईआरएफसी इरकॉन कहाँ पर है और यहाँ पर Central Bank of India मुझे लगता है कि बैंक में क्वालिटी इंप्रूवमेंट तो है। दो चीज़ हो सकती है, या तो गवर्नमेंट अपना स्टेक थोड़ा सा रिलीज़ कर सकती है यहाँ पर, या तो किसी के साथ मर्ज कर सकती है। ज़्यादा चांसेस मुझे स्टेक रिलीज़ करने वाले लग रहे हैं। स्टेक गवर्नमेंट धीरे धीरे कट करके 75 पे लेकर आएगी, जो कि सेबी का रूल भी है, तो 75 तक उसको लेकर आएगी और तब तक गवर्नमेंट अच्छा खासा पैसा जुटा भी लेगी। और इलेक्शन के बाद ये चीज़ें होगी। बीजेपी की गवर्नमेंट अगर इलेक्शन के बाद फॉर्म होती है तो ये चीज़ें होगी, क्योंकि उनको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी। तो बहुत सारी सरकारी कंपनियां जो है वह उस पर आपको ओएफएस नज़र आएंगे और तेज़ी तब तक रहेगी बरकरार। म्यूचुअल फंड के पास 0.10% की होल्डिंग है, 2.69% डोमेस्टिक के पास है, 0.07 एफआईएस के पास है, रिटेल और अदर के पास 4.05% की होल्डिंग है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 2.68% का स्टेक लेकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करूँ सेंट्रल बैंक के बारे में तो बैंक बुरा नहीं है। एक टाइम में काफ़ी बुरा हुआ करता था, काफ़ी टाइम से परफॉर्म नहीं करा था इसने, लेकिन अब फंडामेंटल चेंज हो रहे हैं। पीएसयूज में फंडामेंटल चेंज हो रहे हैं, पीएसयूज में अच्छी तेज़ी आ रही है, पीएसयूज के नंबर्स अच्छे आ रहे हैं। अगर आप देखोगे तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में इंप्रूवमेंट आ रहा है और कहीं ना कहीं ये एक अच्छी बात है इनके लिए। और इवन सेंट्रल बैंक और बैंक ऑफ महाराष्ट्र देखो तो सेम प्राइस पर ही है। अभी कुछ टाइम पहले बैंक ऑफ महाराष्ट्र के भी रिजल्ट्स आए थे जो कि काफ़ी अच्छे थे और इसने भी पिछले एक महीने में अच्छी खासी रफ्तार दिखाई है और इसके बारे में भी हम बात करेंगे और साथ में ये भी हम डिस्कस करेंगे कि दोनों में से कौन सा बैंक अच्छा है। अगर आप चाहोगे तो मैं उसका डिटेल वीडियो भी, भी बना दूंगा कंपैरिजन वाला। तो यहाँ पर Central Bank of India अगर आपके पास है खरीदारी करिए, बने रहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है बाय ऑन डिप्स करिएगा क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी बड़ी तेज़ी दिखा चुका है, तो बाय ऑन डिप्स के मौके यहाँ पर ढूंढने चाहिए, यही मैं कहूँगा। बाकी मर्जी आपकी। वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Central Bank of India के बारे में आप क्या सोचते हैं, रिजल्ट्स के बारे में आप क्या सोचते हैं, वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बताइएगा ज़रूर। Thank you.